स्वागत है आपका मैं मीडिया के सीमांचल बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ ariba khan. पूर्णिया में नेशनल हाईवे पर बड़ा सड़क हादसा हो गया, जहां स्कॉर्पियो, ऑटो और बाइक की भिड़ंत में दो लोगों की मौत हुई और दस लोग घायल हो गए। इनमें से सात की हालत गंभीर है, जिन्हें इलाज के लिए पूर्णिया मेडिकल कॉलेज लाया गया। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि डगरवा थाना क्षेत्र के एन एच थर्टी वन पर यात्रियों से भरी ऑटो को पीछे से स्कॉर्पियो ने टक्कर मार दी। स्कॉर्पियो ने ऑटो को धक्का मारा और सामने से चल रही बाइक को उड़ा दिया। इससे अनियंत्रित ऑटो सीधे गड्ढे में जा गिरी। पूर्णिया के भवानीपुर थाना क्षेत्र में भूमि विवाद से एक शख्स की हत्या कर दी गई है। हत्या के बाद इलाके में दहशत का माहौल है। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेजा। भूमि विवाद में अपनी जान गंवाने वाले मृतक का नाम संजय मंडल बताया जा रहा है। परिजनों के मुताबिक संजय रोजाना की तरह खेत देखने गए थे कि तभी वहां आदिवासियों ने जहरीले तीर से संजय पर हमला कर दिया, जिसके कुछ देर बाद ही संजय मंडल की मौत हो गई। इस घटना के बाद परिजनों ने भवानीपुर के सीओ और कर्मचारी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। फिलहाल पुलिस मामले की छानबीन कर रही है।
क्या किस विवाद क्या विवाद है इसमें?
भूमि विवाद से चल रहा है।
क्या हुआ था अभी?
यहाँ कल शाम को यानी लगभग एक बजे हम यहाँ ज़मीन पर आए और बीज किए। उसके बाद ट्रैक्टर चलाए तो ट्रैक्टर खराब होने के कारण बाहर का ट्रैक्टर था, पता नहीं वो भी पैसे नहीं लिया लिया चला गया। आधा सा जोता है, आधा ऐसे छोड़ दिया। उसके बाद शाम सात बजे तक हम लोग यहीं थे और उसके आने के बाद जब वो हम लोगों को चारों तरफ से घेर लिया। हम दो ही आदमी थे, हमारा भाई था ये संजय कुमार मंडल, और उनको पकड़ के खींच कर ले गया, इधर ले गया। उसके बाद हम लोग सोचा कि चलो एक दो थप्पड़ देगा छोड़ देगा। हम लोग उसको देखते रहे देखते रहे, लेकिन तब तक नहीं आया। हम गांव गए, गांव से पूछताछ किए कैसा ऐसा बात हो रहा है। बोला अब रात को है, चलो खोजते हैं। खोजने के लिए भी आया लेकिन नहीं मिला। उसके बाद रात चढ़ता गया, हमारा संतुलन बिगड़ता गया। अब भयभीत हो रहे हैं कि इतना रात को अगर हम पुलिस को भी कंफर्म करें तो कैसे करें, हमारे पास कोई साधन नहीं था।
तो कौ किससे विवाद है आपका?
हमारे आदिवासी संथाल से जेठा मरांडी, मुंशी मरांडी और रमेश किस्कू का बेटा, ये तीनों लड़का के तीनों को हम पहचानते हैं और वो तीनों आया था लगभग आठ आदमी से।
तमिलनाडु के कुन्नूर में बुधवार को भारतीय वायुसेना के M I seventeen V five helicopter के दुर्घटनाग्रस्त होने से उसमें सवार C D S general Bipin Rawat और उनकी पत्नी के साथ कुछ अन्य उच्च पदस्थ अधिकारियों की मौत हो गई। हादसे में दार्जिलिंग के लाल व विपिन रावत के बॉडीगार्ड सतपाल राय की भी मौत हो गई। उनका घर दार्जिलिंग के ताकदा बस्ती इलाके में है। उनके बेटे बिक्कल राय भी सेना में सेवारत हैं, जो कि वर्तमान में दिल्ली में कार्यरत हैं। दुर्घटना के वक्त हेलीकॉप्टर में सीडीएस बिपिन रावत के साथ गोरखा राइफल्स के सतपाल राय भी थे। रात को जैसे ही ये खबर उनके घर पहुंची तो पूरे इलाके में मातम छा गया। दार्जिलिंग के सांसद राजू बिष्ट ने परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि गोरखा सतपाल राय को हमेशा याद रखेगा। उन्होंने देश की सेवा में अग्रणी भूमिका निभाई है।
सिलीगुड़ी नगर निगम के प्रशासनिक बोर्ड के अध्यक्ष गौतम देव इस घटना पर दुख जताने व उनके परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करने के लिए मुख्यमंत्री के निर्देश पर गुरुवार को शहीद सतपाल राय के घर पहुंचे। उन्होंने उनके परिवार वालों से मुलाकात कर उन्हें सांत्वना दी। जन अधिकार पार्टी के कटिहार जिला अध्यक्ष अरुण सिंह के नेतृत्व में किसानों के समर्थन में पांच सूत्री मांगों को लेकर गुरुवार को समाहरणालय मुख्य द्वार के समक्ष प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शन से पहले दो मिनट का मौन रखकर सेना प्रमुख विपिन रावत सहित सभी शहीद हुए देश के सपूतों को श्रद्धांजलि दी गई। प्रदर्शन के माध्यम से जाप नेताओं ने एमएसपी को कानूनी जामा पहनाने, बिहार सहित देश भर में खाद बीज की हो रही किल्लत को जल्द से जल्द पूरा करने, आंदोलन कर रहे किसानों पर देश के विभिन्न हिस्सों में हुए फर्जी मुकदमों को वापस लेने, किसान आंदोलन के दौरान शहीद हुए 700 से ज्यादा किसानों को मुआवजा देने और बिहार में भी मंडी व्यवस्था लागू करने की मांग की। किशनगंज जिले के पोठिया प्रखंड कार्यालय के सामने पंचायत वार्ड सचिव संघ ने अपनी तीन सूत्री मांगों के समर्थन में एक दिवसीय धरना दिया। इस दौरान आक्रोशित वार्ड सचिवों ने राज्य सरकार के विरोध में जमकर नारेबाजी भी की। धरने के बाद पंचायत वार्ड सचिव संघ के जिला महामंत्री अनिल कुमार राय के नेतृत्व में एक मांग पत्र बीडीओ को सौंपा गया है। जिला महामंत्री अनिल कुमार राय ने कहा कि बिहार के एक लाख चौदह हजार छह सौ इक्यानवे वार्ड सचिवों ने गुरुवार को प्रखंड मुख्यालय में अपनी तीन सूत्री मांग स्थायीकरण, सम्मानजनक और मानदेय और सरकारी कर्मियों का दर्जा देने के लिए धरना दिया। उन्होंने कहा कि वार्ड सचिवों को विगत पाँच साल से किसी प्रकार का मानदेय सरकार द्वारा नहीं दिए जाने के कारण उनकी आर्थिक स्थिति काफी दयनीय हो गई है। धरने में शामिल लोगों ने कहा कि वर्तमान समय में नवनिर्वाचित वार्ड सदस्यों द्वारा मनमाने ढंग से पुराने वार्ड सचिवों को हटाकर नए वार्ड सचिवों की नियुक्ति की जा रही है। पूर्णिया डीएम राहुल कुमार ने जिला स्तरीय निरीक्षण टीम के साथ श्रीनगर हाता स्थित बाल सुधार गृह और पर्यवेक्षण गृह का निरीक्षण किया। त्रैमासिक निरीक्षण के क्रम में डीएम ने बच्चों को मिलने वाली सरकारी सुविधाओं के बारे में जानकारी ली। इस मौके पर सीएस डॉक्टर एस के वर्मा, बाल संरक्षण निदेशक, बाल गृह की सुपरिटेंडेंट सहित अन्य प्रशासनिक पदाधिकारी मौजूद थे। इस दौरान बच्चों से मिलकर फीडबैक लिया गया। बच्चों ने नृत्य पेश किया और चित्रकला का हुनर दिखाया। डीएम भोजन की गुणवत्ता, स्मार्ट क्लासेस से पढ़ाई की व्यवस्था, यहां दी जा रही चिकित्सा सेवा के से संतुष्ट नजर आए। कोरोना के नए वेरिएंट के साथ तीसरी लहर के संभावित खतरे को लेकर एनएफ रेल मंडल के सबसे महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशन कटिहार में भी तैयारियां दिख रही हैं। ओमिक्रॉन से मुकाबला करने के लिए कटिहार जंक्शन के मुख्य द्वार पर स्वास्थ्य विभाग की तरफ से दो शिफ्टों में बाहर से आने वाले लोगों के लिए कोरोना जांच की व्यवस्था की गई है। हालांकि वैक्सीनेशन की व्यवस्था फिलहाल कटिहार स्टेशन में बंद है। कटिहार जिले में गुरुवार से स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाए जाने का काम शुरू हो गया। इसकी शुरुआत समाहरणालय में सबसे पहले स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाकर की गई।
जिलाधिकारी उदयन मिश्रा ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि ये मीटर लग जाने से कई स्तर पर लोगों को सहूलत होगी। उन्होंने कहा कि पहले फेज में ये मीटर शहरी इलाकों में लगाया जा रहा है, आगे पूरे जिले में लगाया जाएगा। वहीं बिजली विभाग से जुड़े अधिकारियों ने बताया कि प्रीपेड मीटर लग जाने से उपभोक्ता भी बिजली की खपत और बचत का ख्याल रखते हुए इस्तेमाल करेंगे। आगामी 15 दिसंबर को पूर्णिया कला भवन के संस्थापक और पहले विधानसभा स्पीकर लक्ष्मी नारायण सुधांशु की जयंती मनाई जाएगी। इसके मद्देनजर कला भवन के सुधांशु सभागार में बिहार सरकार की खाद्य आपूर्ति मंत्री, कला भवन ट्रस्ट की अध्यक्ष लेशी सिंह की अध्यक्षता में न्यास परिषद की एक बैठक आयोजित की गई। सूबे के शिक्षा मंत्री विजय चौधरी भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे।
सुधांशु जी का जयंती है, उसकी तैयारी को लेकर हम लोगों ने आज यहाँ पर बैठक की और सभी प्रबंध समिति के और न्यास समिति के सभी सदस्य और सभी पदाधिकारी उपस्थित थे।
हाँ लोगो क्या दाबता है रे पागल। मेरा लोगो ठीक करो।
कैसे भव्य तरीके से उनका जयंती समारोह किया जाए और उनके मूर्ति का भी अनावरण होगा, रघुवंश प्रसाद जी का और सुधांशु जी का, दोनों का।
लोगो क्या दाबता है रे? हम लोग को लोगो लेना है ना रे।
उसी सिलसिले में आज बैठक थी।
आज के लिए इतना ही। सीमांचल की बड़ी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट mai media डॉट इन पर भी जा सकते हैं। आज आपके बीच इन खबरों को लाने वाले हमारे साथी हैं मेराज खान, सैयद शादाब, तहसीन अली और रविंद्र यादव।